हेलो डियर स्टूडेंट्स, कल मैंने आप लोगों का क्लास टेस्ट लिया था। कुछ ही बच्चों ने क्लास टेस्ट में परफॉर्म किया है और जिन्होंने क्लास टेस्ट में परफॉर्म किया है उन्होंने बहुत अच्छा लिखा है, वेरी गुड। और जिन्होंने नहीं करा है उनके लिए बहुत, उनका बहुत बड़ा लॉस है इसमें। मैं आपको बता देती हूँ कि जो आपके क्लास टेस्ट है, जो मैं आपका क्लास टेस्ट ले रही हूँ, जो आपके असाइनमेंट के दे रही हूँ, तो उसके आप मार्क्स आप लोगों के कहाँ ऐड होंगे? आपके प्रैक्टिकल्स के जो मार्क्स ऐड होंगे, जो आपके प्रैक्टिकल्स जो के मार्क्स जो आपके मेन एग्ज़ाम में जो ऐड होते हैं, वो उसमें वो किसके अकॉर्डिंग ऐड होंगे? आपके क्लास टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड होंगे। जिसने क्लास टेस्ट नहीं दिया है उसके मार्क्स, उसको कम मार्क्स मिलेंगे और जो देगा उसे ज़्यादा मिलेंगे। ठीक है, अब बोलना मत कोई भी बाद में कि प्रैक्टिकल में इतने कम मार्क्स कैसे, हम लोगों ने तो लिखा था। आपके जो सेशनल है उसमें भी आप लोगों को इसके मार्क्स ऐड होंगे। जिन्होंने क्लास टेस्ट दिया है उन्हें इसके मार्क्स ऐड होंगे, उनके क्लास टेस्ट के मार्क्स के अकॉर्डिंग मार्क्स ऐड होंगे। ठीक है, और सेशनल के मार्क्स, प्रैक्टिकल्स के मार्क्स आपके मेन एग्ज़ाम में ऐड होते हैं, उन उसी के अकॉर्डिंग आपका परसेंटेज निकलता है। तो नेक्स्ट टाइम से ध्यान रखना। तो आज हम बात करेंगे, हम लोगों ने यूनिट थर्ड स्टार्ट करी थी। यूनिट थर्ड में हमारा फर्स्ट टॉपिक कंप्लीट हो गया है, एसिडिफायर्स। तो एसिडिफायर्स के बारे में हम लोगों ने देखा था, तो मैं एक बार और फिर से बता देती हूँ कि एसिडिफायर्स क्या होते हैं। एसिड को बढ़ाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? एसिडिफायर्स यूज़ करते हैं। ये क्या करते हैं? एसिड एसिड को बढ़ाने का काम करते हैं, हमारी बॉडी में एसिड को बढ़ाने का काम करते हैं। जो इन्वायरमेंट है उसको एसिडिक करने का काम करते हैं। अगर कहीं पर एल्कलाइन नेचर है या फिर कहीं पर एल्कलाइन सॉल्यूशन प्रेजेंट है, बेसिक सॉल्यूशन प्रेजेंट है, तो उसको न्यूट्रलाइज कर न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं? एसिडिफायर्स यूज़ करते हैं। ठीक है, बेस बेसिक है तो बेसिक में हम जब एसिड डालेंगे तो क्या हो जाएगा? वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा, है ना। तो हम उसे न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या यूज़ करते हैं? एसिडिफायर्स यूज़ करते हैं। अब आज हम बात करेंगे एंटासिड। अब एंटासिड क्या है? तो एंटासिड में देखिए, एंटा एंटासिड, एंट एंट मतलब अगेंस्ट, एसिड के अगेंस्ट जो वर्क कर रहा है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? एंटासिड। एंटासिड कौन से नेचर के होते हैं? बेसिक नेचर के होते हैं। तो इसे हम लोग इस तरह से समझेंगे। तो देखिए, आपका स्टमक है, अब ये आपका स्टमक है। स्टमक का पीएच कितना है? 1.5 टू 2.5। कितना होता है? 1.5 टू 2.5, मतलब बहुत ज़्यादा एसिडिक इन्वायरमेंट है स्टमक का। ठीक, ऐसा कितना पीएच कितना कैसा होता है, जैसे तेजाब। अगर आपका स्टमक का जो एसिड है उसे बाहर निकाल कर आपके हाथों के ऊपर डाल दे या फिर फर्श के ऊपर डाल दे तो क्या हो जाएगा, वो जल जाएगा, हाथों में से स्किन निकल जाएगी, वहाँ पे वाइट वाइट दिखने लगेगा, आपकी बोन दिखने लगेगी। अगर आप फर्श के ऊपर डाल दोगे तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, जो आपका फर्श है वो जल जाएगा और वहाँ पे वाइट वाइट दिखने लगेगा। ठीक, इतना डेंजरस होता है ये एसिड। ये हमारे स्टमक में प्रेजेंट है। जैसे मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया था कि एसिड का हमारे बॉडी में क्या यूज़ है, ये फूड को डाइजेस्ट करने का काम करता है। जैसे ये कॉम्प्लेक्स फूड को सिंप्लेक्स फूड में कन्वर्ट करने का काम करता है। अगर एच सी एल जो स्टमक एसिड है वो हमारे स्टमक में प्रेजेंट नहीं होता तो क्या होता है, डाइजेशन में प्रॉब्लम आती, जो फूड है वो प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं हो पाता। जैसे कि कई लोग नॉन वेज खाते हैं, है ना, नॉन वेज, जैसे नॉन वेज हमारे स्टमक में जाता है तो स्टमक में नॉन वेज जाएगा वो बहुत हार्ड होता है तो वो प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं हो पाता। जैसे कि पुराने लोग थे, पुराने लोग अभी तो हम लोग क्या करते हैं, फूड को कुक करके खाते हैं, है ना, बट पुराने लोग क्या करते थे, जो हमारे आदि मानव लोग थे, आदि मानव क्या करते थे, ऐसे ही लेते थे कच्चा की कच्चा और एकदम नॉनवेज को ऐसे के ऐसे खा लेते थे। तो वो कैसे डाइजेस्ट होता था, किस तरह से वो ब्रेक डाउन होता था, क्या होता था, तो वो क्या करता था, स्टमक में जाता था। स्टमक में क्या प्रेजेंट है, एच सी एल एसिड प्रेजेंट है, तो एसिड क्या करता था, उसे फूड को ब्रेक करने का, उसको छोटे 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 पार्ट में तोड़ने का काम करता था, है ना। अब हमने पहले बात करी थी कि ये इतना खतरनाक एसिड हमारी बॉडी में प्रेजेंट है, हमारे स्टमक में प्रेजेंट है, तो ये बहुत डेंजरस एसिड है। अब हमारे प्रेजेंट है हमारे स्टमक में, फिर भी हमारे स्टमक की जो लेयर है, स्किन है, उसके ऊपर जो उसकी स्टमक की जैसे ये वॉल है, है ना, ये हमारी स्टमक की वॉल है, तो इसके ऊपर कैसे अफेक्ट नहीं कर रही है, इसका कितना पीएच है, 1.5 टू 2.5, ठीक। अब ये किस तरह कैसे इसके स्टमक की वॉल को, जब अगर आपके इसकी हाथों की स्किन के ऊपर एसिड गिर जाए तो क्या हो जाएगा, जल जाएगा, जो आपकी बोन है वो दिखने लगेगी, हाथों की बोन दिखने लगेगी। और उससे ज़्यादा सॉफ्ट स्किन कहाँ होती है, हमारे जो हमारी बॉडी है उसके अंदर जो स्किन होती है वो उससे भी ज़्यादा सॉफ्ट होती है। बट स्टमक की जो वॉल है उसके ऊपर कैसे अफेक्ट नहीं दे रहा है, तो पहले वो हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए हम इसे इस तरह से समझते हैं, जैसे आप लोगों ने दो ग्लास है, हम दो ग्लास लेंगे, ये एक ग्लास ये और एक ग्लास ये। अब एक ग्लास में हम लोग क्या लगाएंगे, इस ग्लास में हम लोग लगाएंगे ग्लिसरीन और या फिर आप लगा सकते हो वैसलीन की लेयर। क्या लगा रहे हैं हम लोग इस ग्लास में, क्या लगा रहे हैं, ग्लिसरीन और वैसलीन की लेयर। और इस ग्लास में हम लोग कुछ भी ऐड नहीं कर रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर हम लोग क्या ऐड कर रहे हैं, ग्लिसरीन और वैसलीन की लेयर। और इसमें हम लोगों ने क्या ऐड कर दिया, इसमें हम लोगों ने ऐड कर दिया एसिड। ये क्या है हमारा एसिड। जैसे ही हम लोगों ने एसिड ऐड करा तो उसमें क्या होने से निक-, क्या निकलने लगी, उसमें से फ्यूम्स निकलने लगी, क्योंकि वो तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो उसमें से क्या निकलने लगी, फ्यूम्स निकलने लगी। फिर हमने क्या करा, इन दोनों ग्लास में से एसिड को निकाल लिया, ठीक है। अब एसिड को हम दोनों ग्लास में से क्या करेंगे, निकाल लेंगे। तो जैसे ही हम लोगों ने इन दोनों ग्लास में से एसिड को निकाला तो फिर क्या हुआ, यहाँ पर जो ये वाला ग्लास है उसमें से क्या हुआ, ये वाले ग्लास में क्या हो गया, यहाँ पे जो इसकी लेयर है, ये जो लेयर है ये क्या होने लगी, ब्लैक ब्लैक हो गई। क्या हो गई यहाँ पे, ब्लैक ब्लैक हो गई। अब ये ब्लैक क्यों हुई, क्यों, क्योंकि जो एसिड है वो डायरेक्ट हमारे ग्लास की लेयर के कांटेक्ट में आया। क्या हुआ, एसिड हमारे ग्लास के लेयर के कांटेक्ट में आया। बट यहाँ पर क्या प्रेजेंट था, यहाँ पर हमारा ग्लिसरीन और ये वाला इसमें क्या हुआ, इसकी ग्लास की लेयर के ऊपर कोई अफेक्ट नहीं हुआ, इसमें कोई ब्लैक ब्लैक नहीं आया। क्यों, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने क्या लगाया था, ग्लिसरीन लगा दिया था, जो कि किस नेचर का होता है, लिपोफिलिक नेचर का होता है। कैसा होता है, लिपोफिलिक नेचर का होता है, लाइपोफिलिक नेचर का होता है, ठीक। अब इसने क्या करा है, हमारे ग्लास की, इसकी वजह से क्या होगा, जो हमारा एसिड है वो डायरेक्ट हमारे ग्लास के लेयर के वॉल के कांटेक्ट में नहीं आया। तो वो क्या हुआ, हमारी जो वॉल है, जो हमारी ग्लास है उसको प्रोटेक्ट करके करने का काम करा, है ना। तो स्टमक में देख लेते हैं। अब देखिए ये क्या है, हमारा स्टमक है। स्टमक में क्या है, ये क्या है, ये वाली क्या है, ग्रीन वाली क्या है, स्टमक की लेयर है। स्टमक की जो वॉल है वो है, स्किन जो है स्टमक की वो है। अब ये जो रेड वाली क्या है, रेड वाली हमारी म्यूकस लेयर है। कौन सी है, म्यूकस लेयर है, जो कि म्यूकस को सिक्रेट करने का काम करती है, सिक्रेशन का काम करती है। और जो हमारी ब्लू वाली जो है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पैरिटल लेयर। क्या बोलते हैं हम लोग इसे, parietal layer, P E R I E T A L, parietal layer. और इसे हम लोग क्या बोल सक बोलते हैं, अग्रेसिव फैक्टर। पैरिटल लेयर को ही हम लोग क्या बोलते हैं, अग्रेसिव फैक्टर। और म्यूकस लेयर को हम लोग क्या बोलते हैं? प्रोटेक्टिव फैक्टर। क्या बोलेंगे? प्रोटेक्टिव फैक्टर। तो अग्रेसिव फैक्टर क्या करता है? एचसीएल को सिक्रेट करने का काम करता है स्टमक में। क्या होता है? जो हमारी जो ये वाली जो लेयर है, ये जो ब्लू वाली लेयर है, ये क्या करती है? एचसीएल को सिक्रेट करने का काम करती है। इसमें से क्या निकलता है? एचसीएल निकलता है और म्यूकस लेयर में से क्या निकलता है? म्यूकस निकलता है। ये म्यूकस को सिक्रेशन, म्यूकस सिक्रेशन का काम करती है। तो इस वजह से क्या होता है, ये यहाँ से क्या निकल रहा है? एसिड निकल रहा है और यहाँ से क्या निकल रहा है? म्यूकस। तो ये म्यूकस की लेयर है। जैसे हम लोगों ने अभी ग्लास का एग्जाम्पल देखा है, वहाँ पे क्या प्रेजेंट था? ग्लिसरीन प्रेजेंट था। तो वो क्या कर रहा था? जो हमारी ग्लास की लेयर है उसे और हमारा जो एसिड है उसे दोनों को क्या कर रहा था? सेपरेट करने का, डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आ रहा था। सेम इसी तरह यहाँ पे क्या होता है, स्टमक में भी ये हमारे डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आने के लिए हम लोग ये क्या करता है, म्यूकस की लेयर होती है और ये क्या करता है, म्यूकस को सिक्रेट करने का काम करता है। ठीक, तो इन दोनों का लेवल जो अग्रेसिव फैक्टर है और म्यूकस फैक्टर है, ये क्या हो जाता है, इम्बैलेंस हो जाता है। इम्बैलेंस होने की वजह से क्या हो जाता है कि यहाँ पे जो अग्रेसिव फैक्टर है वो जब बढ़ जाता है तो क्या होगा, एसिड सिक्रेशन ज़्यादा होगा, है ना। जो हमारा एग्रेसिव फैक्टर है वो बढ़ गया, है ना, पेरिटल लेयर से एचसीएल से ज़्यादा सिक्रेट होने लगा, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, एसिडिटी बढ़ जाएगी, एसिड का लेवल बढ़ जाता है। और यहाँ पे एक बैक्टीरिया भी प्रेजेंट होता है, एच पायरोली, जिसका नाम क्या है, एच पायरोली बैक्टीरिया, है ना। ये किसमें यूज़ होता है, जो हमारा पेप्टिक अल्सर है उस पर ये इसका मेन रोल होता है। और जो हमारी म्यूकस लेयर है, अब जैसे ये हमारी म्यूकस लेयर है, ठीक, अब इस म्यूकस लेयर, यहाँ से ये म्यूकस लेयर हट गई, क्या हो गया, ये म्यूकस लेयर यहाँ से हट गई, इतनी इतनी म्यूकस लेयर यहाँ से हट गई। अब यहाँ से म्यूकस लेयर जब हटी, इतने पोर्शन से हमारी म्यूकस लेयर हट गई, ठीक है, इत, मान लो इतना पोर्शन हट गया, तो क्या हो जाएगा, ये जो एसिड हो, ये जो एसिड है ये डायरेक्ट हमारी स्टमक की इससे कांटेक्ट करेगा, है ना। ये डायरेक्ट क्या हो गया, एसिड हमारे डायरेक्ट स्टमक की जो लेयर है उससे उसके कांटेक्ट में आया। अब उसके कांटेक्ट में आने की वजह से क्या होगा, उसके जो वॉल है उसके, उसको क्या करेगा, टच करेगा, तो क्या होगा, वहाँ पे पेन होगा, है ना। म्यूकस हट गया वहाँ से, तो स्टमक के डायरेक्ट कांटेक्ट में आया, तो वहाँ पे हमें क्या हुआ, पेन हुआ। पेन हो जो इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं पेप्टिक अल्सर। पेप्टिक अल्सर में आपको समझ में आया क्या होता है, जो हमारी म्यूकस की लेयर है वो हट जाती है, जो वहाँ का जो पोर्शन है कुछ पोर्शन में हट जाती है और डायरेक्ट एचसीएल हमारे वॉल के कांटेक्ट में आता है स्टमक के, तो वहाँ पे क्या होता है, हमें बहुत ज़्यादा पेन होता है और उसे हम लोग क्या बोलते हैं, पेप्टिक अल्सर। आप लोगों ने सभी ने सुना होगा पेप्टिक अल्सर क्या होता है, है ना।
इस एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए, है ना, इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए म्यूकस को फिर से अपने पोजीशन के ऊपर लाने के लिए, यहाँ पे फिर से म्यूकस को स्टोर करने के लिए, जो हमारी इन दोनों को अलग-अलग करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, एंटासिड का यूज़ करते हैं। क्या करते हैं हम लोग, एंटासिड का यूज़ करते हैं। ये क्या होता है, बेसिक नेचर का होता है, है ना। तो इस तरह से हम लोग एंटासिड का यूज़ करते हैं। समझ में आया आप लोगों को कि एंटासिड हम लोग क्यों यूज़ करते हैं। तो अब हम लोग बात करते हैं compound use to neutralise the, ये आप लोगों को मैंने समझा दिया कि एंटासिड का क्या यूज़ है, किस तरह से वर्क करता है, क्या होता है, क्या हमारे बॉडी में फंक्शन होते हैं, क्या मैकेनिज़्म है, एसिड किस तरह से सिक्रेट होता है, कौन सी लेयर से होता है, कौन सी लेयर उसको प्रोटेक्ट कर रही है, ठीक। तो एसिड के सिक्रेशन को न्यूट्रलाइज करने के लिए वहाँ पे जो म्यूकस लेयर है उसके वर्क को बढ़ाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, एंटासिड यूज़ करते हैं। Compound use to neutralise the excess amount of acid in stomach are called antacid. जब एसिडिटी बढ़ जाती है तो हम लोग क्या लेते हैं, इनो लेते हैं, है ना, बोलते हैं एसिडिटी बढ़ गई है इनो लो, है ना। तो इनो क्या करता है, एसिडिटी को कम करने का काम करता है और एसिड को न्यूट्रलाइज करने का काम करता है। एसिड न्यूट्रलाइज करना मतलब एसिड में बेस ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। Excess of acid may cause many problem like pain, ulceration and also inactive the pepsin. ये पेप्सिन को इनएक्टिव कर देता है। अभी हम लोगों ने बात करा कि अगर एसिड ज़्यादा अमाउंट में बढ़ जाएगा तो क्या हो जाएगा, एसिडिटी कॉज करेगा, अल्सरेशन कॉज करेगा। अब आइडियल प्रॉपर्टीज़ क्या होगी एंटासिड की, it should not cause constipation. ये कॉन्स्टिपेशन कॉज नहीं करना चाहिए। कॉन्स्टिपेशन का मतलब क्या होता है, देखो कॉन्स्टिपेशन ये अब हमारी जो फूड है वो छोटे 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 पार्ट में टूट के टूट गया है स्टमक में। अब ये कहाँ जाएगा, स्मॉल और लार्ज इंटेस्टाइन में जाएगा, सॉरी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वाटर अलग हो जाएगा और सॉलिड पार्ट अलग हो जाएगा। कई बार होता है कॉन्स्टिपेशन, आप लोगों को सबको पता है क्या होता है ना, तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में क्या हो जाएगा, वाटर का लॉस हो जाए, मतलब जो वाटर है वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में वो एब्जॉर्ब कर लेगी, जो हमारी इंटेस्टाइन है वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में एब्जॉर्ब कर लेती है वाटर को। तो उस वजह से मैं उस वजह से क्या होता है, स्टूल प्रॉपर एक्सक्रीट नहीं हो पाता है हमारी बॉडी से, एक्सक्रीट आउट नहीं हो पाता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, constipation. It P H, its P H मतलब वो क्या कर, जो हमारा एंटासिड है वो कॉन्स्टिपेशन कॉज नहीं करना चाहिए। It its P H should lie within the range of four to six, और इसका पी एच कितना होना चाहिए, फोर टू सिक्स, ज़्यादा एसिडिक नहीं होना चाहिए, बेसिक नेचर का होना चाहिए। तो It should with inhibit pepsin. It should be pepsin आपको सबको पता है एंजाइम होता है, है ना। It should be palatable and inexpensive. It should act rapidly for a prolong time period. ये थोड़े टाइम के लिए ही होना चाहिए, ऐसा नहीं हो कि हम लोगों ने ले लिया और फिर उसके बाद में और तुरंत एक्शन शो करे, ठीक। क्लासिफिकेशन, अब एंटासिड कितने टाइप के होते हैं? एक दो टाइप के होते हैं, एक सिस्टमिक होता है और एक नॉन सिस्टमिक होता है। सिस्टमिक मतलब देखो ये हमारा एंटासिड, एंट और एसिड, ये कितने टाइप के हैं? एक सिस्टमिक और एक होता है हमारा non systemic. Systemic direct blood में घुलकर काम करता है, है ना, डायरेक्ट ब्लड के साथ वो करेगा। और नॉन सिस्टमिक क्या करता है? डायरेक्ट ब्लड के कांटेक्ट में नहीं आता है, है ना। तो ये क्या करेगा, जो सिस्टमिक है they are rapidly soluble, absorbable and capable of producing systemic electrolyte ulceration, alteration sorry and alkalosis. इसमें क्या होता है सिस्टमिक में, ये डायरेक्ट जो सिरप है वो हमारी डायरेक्ट किस में आ जाएगी, हम डायरेक्ट ब्लड के कांटेक्ट में ब्लड में ऐड करेंगे। जो हमारा जो पोर्शन, जो हमारा जो है सिस्टमिक एंटासिड जो है वो हमारे डायरेक्ट ब्लड के कांटेक्ट में आएगा और उसमें ही घुल के उसके पीएच को लेवल करने का काम करेगा। उसके थ्रू ब्लड के थ्रू जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे जाकर एक्ट करेगा, ठीक है। और सिस्टमिक मतलब जो हमारा सिस्टमिक इन्वायरमेंट है बॉडी का, उसके ऊपर अफेक्ट करता है, जैसे कि सोडियम बाइकार्बोनेट। और नॉन सिस्टमिक क्या हो जाता है, this are not absorb to a significant extent, मतलब ये डायरेक्ट ब्लड के इसमें नहीं आएगा। Those do not exert a systemic effect, और ये डायरेक्ट हमारी जो बॉडी है, जो हमारा ब्लड है, उसके कांटेक्ट में नहीं आता है। और इसका एग्जाम्पल क्या है, M magnesium salt and calcium carbonate. और इसका क्या था, सोडियम बाइकार्बोनेट। तो हम लोग सोडियम बाइकार्बोनेट के बारे में पढ़ेंगे। तो आज हम लोगों ने देखा है एंटासिड क्या होता है, एंटासिड का मतलब क्या होता है, एंटासिड क्या करते हैं, जो एसिड है उसको न्यूट्रलाइज करते हैं। एंटासिड का नेचर क्या होता है, बेसिक नेचर का होता है एंटासिड, और इनको न्यूट्रलाइज करने का काम करता है एंटासिड, ठीक है। अब कल हम लोग देखेंगे इसके कंपाउंड्स देखेंगे, सोडियम बाइकार्बोनेट के बारे में ब्रीफ में पढ़ेंगे। Okay, thank you.